तो पिछले वीडियो में हमने उपयोगिता फलन या यूटिलिटी फ़ंक्शन के बारे में सीखा। हमने कहा कि हमारे पास एक अगर सेट x है और उस पर कोई रिलेशन r डिफाइंड है और तीन प्रॉपर्टी जो कि है कंप्लीटनेस, रिफ्लेक्सिविटी एंड ट्रांजिटिविटी। कंप्लीटनेस को पूर्णता और ट्रांजिटिविटी को संक्रामिता कहते हैं। अगर ये तीनों प्रॉपर्टी हमारा रिलेशन आर जो कि एक्स पे डिफाइंड है, ये तीनों प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई करता है तो एक्स के सारे एलिमेंट को एक क्रम के अनुसार सजाया जा सकता है, है ना। तो अगर मान लीजिए कि एक्स में A B C D E है तो इसको हम एक क्रम के अनुसार सजा सकते हैं। हमारा ऐसे हो सकता है C D A B E, ये क्रम से सजा दिया गया। और यूटिलिटी फ़ंक्शन जो है एक नंबर असाइन कर देगा दस नौ आठ सात, और ये there is nothing special about ये नंबर दस नौ आठ सात, इसके जगह पे हम सौ पंचानवे बिरानवे इक्यानवे भी लिख सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता है। ये तो एक क्रम है कि सौ पंचानवे से ज़्यादा है, सी डी से ज़्यादा अच्छा, ये बताता है। क्योंकि दस नौ से ज़्यादा अच्छा है, ये भी बताएगा सी एसोसिएटेड है दस से, डी एसोसिएटेड है नौ से, तो ये बताएगा सी डी से ज़्यादा अच्छा है। तो हम ये समझें कि हम उपयोगिता फलन का प्रयोग क्यों करते हैं। अगर हमारे पास x में पांच एलिमेंट है A B C D E, तो हमें कम से कम दस बार तुलना करना पड़ेगा। आइए देखते हैं, ए का तुलना हमें बी से करना पड़ेगा, ए का तुलना हमें सी से करना पड़ेगा, ए का तुलना हमें डी से करना पड़ेगा, ए का तुलना हमें फिर ई से करना पड़ेगा। उसी तरह बी को हम ए से तुलना नहीं करेंगे क्योंकि ए और बी का तो तुलना हो ही चुका है, है ना। तो बी का तुलना हम सी से कर सकते हैं, बी का तुलना डी से कर सकते हैं, बी का तुलना हम ई से कर सकते हैं। उसी तरह सी की तुलना हम डी से कर सकते हैं, सी की तुलना हम ई से कर सकते हैं और डी की तुलना हम ई से करते हैं। तो अगर काउंट कर लें, एक दो लिखते जाएं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस बार तुलना करना पड़ गया, है ना। और अगर x में पाँच की जगह छः हो जाए तो हमें पंद्रह बार तुलना करना पड़ेगा। अगर छः के जगह सात एलिमेंट हो जाए तो हम देखेंगे कि हमें अट्ठाईस बार तुलना करना पड़ेगा। तो जैसे जैसे नंबर बढ़ता जाएगा x में, वैसे वैसे होने वाली तुलना का की संख्या बढ़ती जाएगी। तो तुलना करना बड़ा ही मुश्किल हो जाएगा अगर हम ये जानना चाहें कि इसमें हमारे लिए सबसे ज़्यादा अच्छा कौन है, हमारे लिए सबसे ज़्यादा पसंद का कौन है।
लेकिन अगर हम यूटिलिटी फ़ंक्शन का प्रयोग करें, हर एलिमेंट के साथ, हर तत्व के साथ एक नंबर एसोसिएटेड है, तो अगर पाँच है तो पाँच नंबर एसोसिएटेड होगा, छह एलिमेंट है तो छह नंबर एसोसिएटेड होगा, सात है तो सात नंबर एसोसिएटेड होगा। तो और अगर हमें देखना है कि ए और बी में ज़्यादा अच्छा कौन है, तो जिसके साथ ज़्यादा बड़ा नंबर एसोसिएटेड होगा वो हमें ज़्यादा पसंद है। तो हमारा लाइफ बड़ा ही यूटिलिटी फ़ंक्शन की वजह से, उपयोगिता फलन की वजह से बड़ा ही इजी हो जाता है ये लाइफ, और इसी वजह से हम उपयोगिता फलन का प्रयोग करते हैं। तो फिर से मैं एक बार दोहरा दूँ कि किसी सेट एक्स पे कोई रिलेशन are defined है और तीनों प्रॉपर्टीज सेटिस्फाइड हो रहे हैं, कंप्लीटनेस, ट्रांजिटिविटी एंड रिफ्लेक्सिविटी, तो इन सारे एलिमेंट्स को एक क्रम में सजाया जा सकता है, है ना। क्योंकि क्रम में क्यों सजाया जा सकता है? क्योंकि हमेशा दो एलिमेंट का कंपैरिजन संभव होगा पूर्णता की वजह से, हम ये नहीं कह सकते हैं कि कंपैरिजन नहीं कर पाएँगे। और ट्रांजिटिविटी की वजह से ये ऑर्डर एक मेंटेन रहेगा, ऑर्डर वायलेट नहीं होगा, तो हम सबको सब एक क्रम में सजा सकते हैं। अब यूटिलिटी फ़ंक्शन देने के लिए और किस चीज़ की ज़रूरत है क्रम में सजाने के अलावा? क्योंकि यूटिलिटी फ़ंक्शन जो है एक नंबर दे रहा है, तो आपको जितना रियल नंबर में जितने नंबर्स हैं उतने अगर एलिमेंट्स हों तो हम उसको ए वन टू वन जो ऊपर है उसको बड़ा नंबर, जो नीचे है उसको छोटा नंबर दे सकते हैं और हमारा ये काम कंप्लीट हो जाएगा। लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि हमारे पास जो कंजम्पशन सेट है इतना बड़ा होता है कि सारे एलिमेंट्स को एक यूनिक नंबर नहीं दिया जा सकता है, तो कभी-कभी हमारे साथ यूटिलिटी फ़ंक्शन को डिफाइन करने में प्रॉब्लम आ सकता है। आइए हम एक विशेष तरह का प्रेफरेंस देखें और देख सकते हैं कि वहाँ पे हमें यूटिलिटी फ़ंक्शन को डिफाइन करना मुश्किल होगा। तो हम एक स्पेशल तरह का प्रेफरेंस लेते हैं जिसको इंग्लिश में हम कहते हैं लेक्सिकोग्राफिक प्रेफरेंस। प्रेफरेंस तो आपका पसंद हो गया, पसंद या अधिमान, है ना, ठीक है। और लेक्सिकोग्राफी क्या है? लेक्सिकोग्राफी जो है वो शब्दकोश का अध्ययन है, तो इसको हम कह सकते हैं शब्द कोशीय प्रेफरेंस, है ना। शब्दकोशीय प्रेफरेंस क्या होता है? एक सिंपल सा एग्जांपल ले लीजिए, दो वर्ड ले लीजिए, पहले डिक्शनरी में देखिए क्या होता है, कौन पहले आता है। दो वर्ड्स ले लिया है हमने ऐसे ही, ब्लॉक एंड ब्लॉट, दोनों में पहले कौन डिक्शनरी में लिखा जाएगा कैसे पता करेंगे? तो पहले हम पहले दोनों के पहले लेटर को चेक करेंगे। अगर दोनों का पहला लेटर अगर यहाँ हमें ए से शुरू हुआ वर्ड हो रहा होता, एगो फॉर एग्जाम्पल, तो एगो निश्चय ही ब्लॉक से पहले आता।
लेकिन यहाँ तो ब्लॉक, ब्लॉट है, दोनों में बी है तो अभी हम बी से डिसाइड नहीं कर सकते हैं, दोनों एक जगह आएगा। दूसरे में दोनों में एल है तो दोनों अभी तक साथ साथ चल रहे हैं। उसके बाद दोनों में ओ है, अभी भी कोई डिफरेंस नहीं। उसके बाद ब्लॉक में सी है और ब्लॉट में टी है। सी तो टी से पहले आता है, इस वजह से ब्लॉक जो है ब्लॉट के पहले लिखा जाएगा डिक्शनरी में। कुछ ऐसा ही इस प्रेफरेंस में हो रहा है। अगर दो बंडल ले लें एक्स, जिसमें कहिए x1 है पहले वस्तु का और x2 है दूसरे वस्तु का, दूसरा बंडल हमने ले लिया y1 comma y2। अब कौन ज्यादा पसंद है? अगर x1 और y1 को कंपेयर करें और x1 अगर y1 से ज्यादा है तो इससे क्लियर हो गया कि x जो है सो y से ज्यादा पसंद किया जाता है। हमें वो x2 को देखने की जरूरत नहीं है, डिक्शनरी वाला हाल हो गया, पहले वाला वर्ड से ही, पहले वाले लेटर से ही डिसाइड हो गया। लेकिन अगर x1 जो है सो y1 के बराबर है तो हमें देखने की जरूरत है दूसरे में। अगर x2 बड़ा हो गया y2 से तो फिर हम कह देंगे कि x जो है सो y से ज़्यादा पसंद है। तो ये शब्दकोशीय पसंद है। आइए उदाहरण ले लें एक मैप में। मैप में ये उदाहरण है कि एक बंडल हम ले रहे हैं जो कि यहाँ पे बंडल है, यहाँ पे कहिए गुड वन है और यहाँ पे है आपका गुड टू। अब एक लाइन, वर्टिकल लाइन, ऊर्ध्वाधर रेखा और एक क्षैतिज रेखा ऐसा खींच ले कि ये बंडल एक्स से गुजर रहा हो। अब हम इस वर्टिकल ऊर्ध्वाधर रेखा के बाईं ओर देखें, बाईं ओर जो भी बंडल होगा वो एक्स से कम पसंद होगा। क्योंकि क्यों एक्स ज्यादा पसंद होगा? क्योंकि एक कोई बंडल यहाँ पे ले लें और उसको एक्स से कंपेयर करें तो पहला जो वस्तु है वो एक्स में ज्यादा है, x1 है और यहाँ पे y1 होगा, x1 y1 से ज्यादा है तो एक्स वाई से ज्यादा पसंद होगा। उसी तरह इधर जो भी बंडल है दाहिनी तरफ, वो बंडल हमें x से ज्यादा पसंद होगा। अब x के ऊपर क्या होगा, इस लाइन पे क्या होगा, जैसे जैसे हम ऊपर की तरफ बढ़ेंगे हमें ज्यादा पसंद का बंडल मिल जाएगा। X से जो नीचे होगा वो x से कम पसंद होगा और x से जो ऊपर होगा x से ज्यादा पसंद होगा। अब यहाँ पे क्या है कि हमारे पास जितने बंडल हैं ये दो डिमेंशन में हैं, सबको अगर हम क्रम से लगा भी लें तो हमारे पास इतने रियल नंबर नहीं हैं, इतने संख्या नहीं है कि सबको एक नई संख्या दी जा सके। तो इसकी वजह से इस यहाँ पे हम एक उपयोगिता फलन लिखने में नाकाम होंगे।
लिखने में नाकाम होंगे। और इस वजह से हमें एक और प्रॉपर्टी की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि हम चाहते हैं उपयोगिता फलन का यूज करना। कब हमारा, क्योंकि ये हमारा लाइफ बहुत ही सिंपल कर देता है, जितना हमें तुलना करना है बहुत कम नंबर में तुलना करना है, एन के लिए हमें एन बार तुलना करना है। जबकि अगर हम सेट थ्योरी का यूज करें, दो बंडल का अलग-अलग कंपैरिजन करें, तो बहुत ज़्यादा हमें कंपैरिजन करना पड़ेगा। इसलिए हमें उपयोगिता फलन चाहिए। तो हम ऐसी प्रॉपर्टी लेकर आते हैं जहाँ पे जिसके होने से हम, हमें हमारे प्रेफरेंसेस को व्यक्त करने के लिए एक उपयोगिता फलन मिल जाए। और इस प्रॉपर्टी का नाम है Continuity, है ना। चौथा चार नंबर क्यों? क्योंकि पहले कंप्लीटनेस, रिफ्लेक्सिविटी, ट्रांजिटिविटी आ चुका है। तो यहाँ पे हम लिख लें Continuity, इसको हिंदी में कह सकते हैं सततता। इसका कहने का क्या मतलब है कि कोई भी बंडल अगर हम लेते हैं x, ये हम तो ऐसे डिस्कशन के लिए दो ही डिमेंशन में ले रहे हैं, बट ये एन डिमेंशन भी हो सकता है। तो अगर हम x ये बंडल ले रहे हैं, यहाँ पे x जो है सो x1 comma x2 है, तो अगर हम इस x bundle से x1 को कम करें तो ऑफ कोर्स हम x1 को कम करें तो इधर जा रहे हैं। तो कहने का मतलब है कि हम x2 अगर बढ़ा के क्या हम वापस ऐसे लेवल पे आ सकते हैं जो कि हमें बंडल x जितना ही पसंद हो। ऐसा कोई बंडल हमें y मिल सकता है क्या जो कि हमें x जितना ही पसंद हो? तो अगर Continuity होगा, सततता होगा, तो हमें एक ऐसा बंडल मिल सकता है x के आसपास जो कि हमें x जितना ही पसंद हो। एक और तरीके से इसको हम समझ सकते हैं कि अगर एक तीन बंडल ले लें, यहाँ पे वस्तु वन है, यहाँ पे वस्तु दो है, तीन बंडल है x, y, यहाँ पे है z। X को जो है कोई यूटिलिटी फंक्शन 10 देता है, z को कोई utility function, same utility function 20 देता है, क्योंकि कोई अगर दूसरा यूटिलिटी फंक्शन दे तो x को कुछ और नंबर दे देगा, z को कुछ और नंबर दे देगा। तो हम सेम यूटिलिटी फंक्शन का प्रयोग कर रहे हैं कि ये 10 देता है और यू जेड को 20 देता है। तो कहने का मतलब है अगर सततता होगा तो यू वाई का जो नंबर हमें मिलेगा वो 20 और 10 के बीच में ही मिलेगा, अचानक से जंप नहीं हो जाएगा यूटिलिटी में। ये हमें सततता बतलाता है। Continuity होने का लाभ यह है कि अगर चारों प्रॉपर्टीज जो हैं, अब completeness, transitivity, reflexivity and continuity, अगर चारों सेटिस्फाई हो रही है और हमारे पास कोई सा भी सेट है x, है ना, कोई सा भी सेट है एक्स जिसपे हमारा ये प्रेफरेंस रिलेशन, ये संबंध जो है सो डिफाइन किया गया है। अगर ये डिफाइंड है तो हमें निश्चय ही एक यूटिलिटी फंक्शन मिल जाएगा जो कि हमारे प्रेफरेंस को रिप्रेजेंट करेगा। अब हमें जरूरत नहीं है कि x finite ही हो, x infinite असीमित होने पर भी Continuity के रहने से हमें यूटिलिटी फंक्शन मिल जाएगा। तो ये Continuity क्या होने का फायदा है। तो हम एज्यूम करेंगे कि हमारे पास Continuity है। ऐसा हम नहीं कर रहे हैं कि हर के जो प्रेफरेंस होते हैं वो कंटिन्यूअस ही होते हैं, है ना। कुछ लोगों का फंक्शन कंटिन्यूअस नहीं होगा, उनके प्रॉब्लम्स, उनके भी चुनाव के समस्या को हम सॉल्व कर सकते हैं, समझ सकते हैं, लेकिन हमें फर्स्ट प्रिंसिपल्स की के तरफ जाना पड़ेगा जो कि ज़्यादा डिफिकल्ट होता है। यूटिलिटी फंक्शन का यूज से लाइफ बहुत ही इजी हो जाता है, इसलिए हम लोग Continuity का यूज करते हैं। तो अगले वीडियो में कुछ और प्रॉपर्टीज के बारे में देखेंगे।